ज्योतिष एक विज्ञान है और इसे गहराई से समझा जाए तो जीवन में बदलाव संभव है। तो आइए मैं करूंगी आपकी हर समस्या का समाधान। जय श्री राम। आगामी पौष मास के शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि को विक्रम संवत 2080 में सोमवार के दिन 22 जनवरी वर्ष 2024 के शुभ दिन पर प्रभु श्री राम के बाल रूप नूतन विग्रह को श्री राम जन्मभूमि पर बन रहे नवीन मंदिर के भूतल गर्भगृह में विराजित करके प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी और उसमें मात्र तीन दिन शेष रह गए हैं। ये दिन वर्षों की तपस्या के बाद में हमारे जीवन में आने वाला है और हमारे भारतवासियों के लिए ये गर्व का विषय है। इसीलिए आइए इस दिन को हम दीपावली की तरह ही दीपोत्सव मनाकर हमारी खुशी को प्रकट करें कि हमारे राम लला आखिर श्री राम जन्मभूमि के राम मंदिर में जाकर स्थापित हो जाएंगे। नमस्कार, मैं nidhi shrimali आपके अपने इस YouTube channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ। केवल ज्ञान ही एक ऐसा अक्षय तत्व है जो कभी भी किसी भी स्थिति में और किसी भी समय मनुष्य का साथ नहीं छोड़ता। इसीलिए कभी भी ज्ञान लेने में हमें हिचकिचाना नहीं चाहिए। जहाँ जिससे हमें ज्ञान मिल सके उससे हम हमारे जीवन को ज्ञान प्राप्त कर प्रज्वलित कर सकते हैं, जिससे हमारा मेंटल लेवल भी हमेशा अप रहेगा, हमारी सोच में और अधिक सुधार आएगा और एक सकारात्मक परिवर्तन हमारे व्यवहार, चरित्र और पर्सनैलिटी को और अधिक पावरफुल बनाएगा। इसलिए ज्ञान का प्रकाश हमारे जीवन में हमेशा रहना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और आ जाते हैं आज के यानी 20 जनवरी शनिवार के दैनिक राशिफल पर। सबसे पहले आ जाते हैं पंचांग पर। तो पौष मास के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि आज है, जो कि रात्रि सात बजकर छब्बीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद एकादशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। कृतिका नक्षत्र भी आज के दिन आ रहा है, जो कि अर्धरात्रि 21 जनवरी की रात्रि तीन बज के नौ मिनट तक रहेगा। उसके बाद रोहिणी नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज मेष राशि में गोचर भ्रमण करेंगे और प्रातःकाल आठ बजकर तिरपन मिनट पर वे मेष से वृषभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। ध्वज योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड सुबह छह बजे से लेकर सात बजकर तीस मिनट तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय सुबह नौ बजे से लेकर दस बजकर तीस मिनट तक रहेगा। दिशाशूल आज पूर्व दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो उड़द खाकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे और जान लेते हैं आज का दैनिक राशिफल। आज चूंकि शनि शनिवार है, इसीलिए शनिदेव को प्रसन्न करने के कुछ विशेष उपाय लेकर आई हूँ। साथ ही यदि आपको शनि की ढैया, शनि की साढ़े साती या शनि के दुष्प्रभाव से आप पीड़ित हैं तो भी आप इन उपायों को कर शनि के दोष से मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं।
तो बढ़ते हैं आगे और शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन धनागमन संबंधी समस्याओं से आपको मुक्ति दिलवा देगा। जो अटका हुआ पैसा अब तक आपके जीवन में चल रहा था और आप बहुत परेशान थे कि इसे कैसे रिलीज करें, इसे कैसे वापस पाएं, तो वो पैसा आज के दिन आपको पुनः प्राप्त हो जाएगा। वर्क प्लेस पर भी कुछ बड़ी अपॉर्चुनिटी आपको मिलने के प्रबल योग आज के दिन बन रहे हैं। कुटुंब में आज के दिन आपको मान सम्मान की प्राप्ति होगी। आज के दिन वर्क प्लेस पर आपको अधिकारियों के द्वारा एप्रिसिएशन प्राप्त होगा। पिता से बहुत अच्छा सहयोग मिलेगा और घर में मांगलिक कार्यक्रमों की रूपरेखा रखी जाएगी। इस राशि के लोगों को शनिवार के दिन शनि देव को सरसों का तेल चढ़ाना चाहिए, साथ ही तिल भी उसमें जरूर डालें। आपका शुभ रंग रहेगा लाल, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं वृषभ राशि पर। आपकी राशि में चंद्रमा आज के दिन गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन आप बहुत पावरफुल तरीके से अपनी बात को रख पाएंगे। वैसे आज के दिन आपके शत्रु भी आपसे मित्रता करने का प्रयास करेंगे। आज के दिन आपको अजनबी लोगों पर भरोसा करने से बचना चाहिए। अपने कार्यों को थोड़ी सी सावधानी के साथ करें और आज के दिन परिवार में मांगलिक कार्यक्रमों की रूपरेखा रखी जाएगी। गौशाला में आपको दान करना चाहिए। शनि की दशा से मुक्ति के लिए शनिवार के दिन किसी कुत्ते को रोटी जरूर खिलाएं और आप नित्य भी कुत्ते को रोटी खिला सकते हैं। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा पांच। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन कोई भी उलझन मन में रखकर कोई भी कार्य आपको नहीं करना चाहिए। अगर आपके अपनों के लिए आपके मन में कोई उलझन चल रही है तो उनसे शेयर करें ताकि उस समस्या का हल ढूंढ सकें। आज के दिन सहकर्मियों के साथ तालमेल बनाकर चलें। कोई भी कार्य जल्दबाजी में करने से आपको बचना चाहिए और बड़े निवेश से भी आज के दिन बचें। इस राशि के लोगों को शनिवार के दिन ढाई किलो उड़द की दाल खरीदकर मंदिर में दान करनी चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा बैंगनी, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं कर्क राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके कार्यों में संपन्नता लेकर आएगा। कार्य कुशलता की वजह से आप आज के दिन बड़ा लाभ प्राप्त करेंगे। आज के दिन पानी से संबंधित अगर आप कोई भी काम करते हैं या नीली और सफ़ेद चीज़ों का काम करते हैं तो डेफिनेटली आज के दिन आपको उत्तम सफलता प्राप्त होगी। आज के दिन घर में मेहमान आ सकते हैं, जिससे घर का वातावरण बहुत ही हेल्दी होता हुआ दिखाई देगा और बच्चों से रिलेटेड यानी संतान से रिलेटेड शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। इस राशि के लोगों को शनिवार को कुष्ठ रोगियों को काले वस्त्र, शरबत और लोहे की वस्तु दान करनी चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा तीन। अब आते हैं सिंह राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन आप जो भी कार्य अपने हाथ में लेंगे उसमें आप सफलता जरूर प्राप्त करेंगे। हालांकि कुछ कठिनाइयां और चैलेंजेस आज के दिन जरूर आ सकते हैं। किसी सहकर्मी के साथ में आज के दिन तालमेल बिगड़ सकता है, उनके साथ मतभेद हो सकते हैं। उसके बावजूद आप इन परिस्थितियों का सामना कर शाम तक अपने कार्य को कुशलतापूर्वक संपन्न कर अधिकारियों का विश्वास हासिल कर ही लेंगे। आज के दिन आपको अपने पिता की सलाह लेकर कोई भी इम्पोर्टेंट डिसीजन लेना चाहिए। इस राशि के लोगों को शनिवार के दिन शनि देव के मंत्र का जाप करना चाहिए, साथ ही सरसों के तेल का दान भी करें। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा छह। अब आते हैं कन्या राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके लिए बहुत ही भाग्यवर्धक रहेगा। हालांकि इमोशनल होकर बहुत ज़्यादा खर्चा न करें और न ही बहुत ज़्यादा निवेश करें। सोच समझकर जो भी कार्य करेंगे उसमें सफलता अच्छी मिलेगी। आज के दिन आध्यात्मिक कार्यों में आपका मन अधिक लगेगा और परिवार के साथ किसी धार्मिक स्थल की यात्रा भी संपन्न हो सकती है। आज के दिन आप आउट ऑफ वे जाकर किसी अजनबी की सहायता कर अपने मन को मानसिक शांति पहुंचाएंगे। इस राशि के लोगों को शनिवार को पक्षियों की सेवा करनी चाहिए और उन्हें अनाज खिलाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा फिरोजी, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं तुला राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन अष्टम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन सोच समझकर अपने कार्यों को करने का प्रयास करें। आलस्य को त्याग दें और किसी और पर अपने कार्यों को न डालें। खुद खड़े रहकर जो भी कार्य करेंगे उसमें सफलता मिलेगी। अगर आपने किसी पर अपने कार्यों को थोपा तो डेफिनेटली आपको नुकसान हो सकता है। आज के दिन आपको गुप्त शत्रुओं से सावधान रहना है और गुप्त तरीके से अपने कार्यों को करना है। योजनाबद्ध तरीके से जो भी कार्य किया जाएगा उसमें लाभ दुगना रहेगा। आज के दिन वाहन चलाते समय भी सावधानी रखें। इस राशि के लोगों को शनिवार को शनि देव को काले तिल, लोहा, सरसों का तेल आदि अर्पित करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा मजेंटा, शुभ अंक रहेगा पांच। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज का दिन आपके लिए बहुत ही भाग्यवर्धक रहेगा। आपके काम द्रुत गति से संपन्न होंगे। अधूरे पड़े हुए कार्य भी फटाफट से पूर्ण होते हुए दिखाई देंगे। लाइफ पार्टनर का पूरा साथ और सहयोग मिलेगा। आज के दिन बड़े रोमांटिक मूड में आप नजर आएंगे। वहीं लव रिलेशनशिप में लव मेट के साथ में अच्छा और क्वालिटी टाइम बिताएंगे। शनिवार के दिन सूर्योदय से पहले पीपल के पेड़ की आपको पूजा करनी चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा नारंगी, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं धनु राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन सोच समझकर कोई भी डिसीजन लें। निवेश नया करने से आपको बचना चाहिए। स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें। आज के दिन अपने शत्रुओं से सावधान रहें और अपने कार्यों को कंसंट्रेशन से करने का प्रयास करें। आज के दिन कोई भी डिस्ट्रैक्शन आए आपको डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है। बस अपने काम पर आप जितना ध्यान देंगे उतना ही आपका काम जल्दी सफलतापूर्वक संपन्न होगा, वरना उसमें नुकसान की स्थितियां बढ़ सकती है। शनिवार के दिन जल में चीनी और काले तिल मिलाकर पीपल की जड़ में जरूर चढ़ाएं। आपका शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं मकर राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आज के दिन विद्यार्थी वर्ग के परिणाम सकारात्मक रहेंगे। वहीं व्यापारी वर्ग व्यापार में उत्तम लाभ की परिस्थितियां प्राप्त करते हुए दिखाई देंगे। लाइफ पार्टनर का पूरा साथ और सहयोग मिलेगा। करियर को लेकर वो आपको पूरा सपोर्ट करते हुए दिखाई देंगे। आज के दिन अगर आप करियर को लेकर कंफ्यूज है तो उनकी सलाह से आगे बढ़ सकते हैं। आपका विजन क्लियर आपको नजर आएगा। शनिवार के दिन उड़द की दाल की खिचड़ी खाने से शनि दोष से होने वाले कष्ट दूर हो जाते हैं। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा तीन। अब आते हैं कुंभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन आर्थिक रूप से आपको सोच समझ कर चलना होगा। कोई भी उधार लेने आए तो उस व्यक्ति को उधार न दें और न ही आपको किसी से आज के दिन उधार लेना चाहिए। अपने स्वास्थ्य के मामले में लापरवाही बिल्कुल भी ना करें। अगर आप माइग्रेन और सरदर्द के रोगी हैं तो आज के दिन आपको अपने स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से मुक्ति मिलेगी। आज के दिन आप अपने आप को बहुत फिट नजर आएंगे। आज के दिन आपको प्रतिद्वंदियों से भी मुकाबला करना पड़ सकता है, परंतु वे आपसे परास्त होंगे, इतना तय है। अपने आत्मबल को बनाए रखें। शनि पूजा के साथ हनुमान जी की पूजा भी करनी चाहिए, इससे शनि दोष से मुक्ति मिलेगी। आपका शुभ रंग रहेगा बरगंडी, शुभ अंक रहेगा सात।
अब आते हैं मीन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके बल और पराक्रम को बढ़ाएगा। आज के दिन संतान सुख में वृद्धि होगी, बच्चों से आप प्राउड फील करेंगे। कलाकारों के लिए आज का दिन मान सम्मान और प्रसिद्धि से भरा रहेगा। आज के दिन राजनीति से जुड़ी हुई कोई शुभ सूचना आपको प्राप्त हो सकती है। आपके छोटे भाई बहनों का भी आपको पूरा साथ और सहयोग देखने को मिलेगा। शनिवार के दिन चने और गुड़ का दान करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा छह। तो ये है 20 जनवरी शनिवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा nidhi shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।